One of the most important video होने वाला है ये, है ना। इसमें अपन support and resistance को आइडेंटिफाई करेंगे और उनको ड्रॉ करेंगे। बहुत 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 इंपॉर्टेंट होने वाला है। ऑलराइट, इसको आखिरी तक ज़रूर देखना, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। ऑलराइट, देखो देखो सबसे पहले आइडेंटिफाई कैसे करना है अपन को ये देखना है, है ना। तो देखो अपन को आपको वो लेवल देखने होते हैं जहाँ पर स्टॉक को तोड़ने में मुश्किल हो रही हो, है ना। Stock is having hard time to break. अपन को वो पॉइंट देखने हैं जहां पर stock is having hard time to break. Alright, दूसरा, stock might be retracing from this point, यानी कि स्टॉक बार बार रिट्रेस हो रहा होगा इन पॉइंट से। Join them with a line, इसके बारे में अपन अभी बाद में देखेंगे, है ना। और अगर सारे पॉइंट्स ज्वाइन नहीं हो रहे तो भी इसमें कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अपन चलते हैं अभी चार्ट पर, मैं आपको चार्ट पर दिखाता हूँ कि कैसे करते हैं, कैसे नजर आता है। तो भैया ये वाले वीडियो में तो क्या अपन लोग सीखने वाले हैं। तो ये आ गए अपन कहाँ पे, H D F C bank के चार्ट पे। ऑलराइट, देखो मुझे ये पॉइंट दिख रहा है जहाँ पर स्टॉक को तोड़ने में हो रही है दिक्कत, ठीक। ये पॉइंट को स्टॉक को तोड़ने में हो रही है दिक्कत, ये पॉइंट पर हो रही है दिक्कत, फिर ये वाले पॉइंट पर भी हो रही है दिक्कत, ठीक। तो देखो <coughs> सॉरी, अपन लोग इनको कंबाइन करके बना सकते हैं, ठीक है। तो कंबाइन करते हैं इस पॉइंट पर, ठीक। सो यहाँ पर मुझे एक्चुअली में जोन फॉर्म में बनाना पड़ेगा एंड I don't want कि मैं आपको अभी इतना बताऊं डिटेल में, बट स्टिल मैं अभी आपको बता ही देता हूँ। ऑल राइट, सो ये पॉइंट पर जैसे ही आता है स्टॉक, स्टॉक का बिहेवियर होता है चेंज। ऑल राइट, तो यहाँ आप ज़रा सा गौर फरमाइए कि देखिए इस पॉइंट पर स्टॉक का बिहेवियर चेंज हो रहा है, है ना। स्टॉक का बिहेवियर इस पॉइंट पर हो रहा है चेंज। तो मैंने क्या किया, देखो इस लेवल को इसको तोड़ने में हो रही थी दिक्कत, ठीक है, फिर नीचे आया एंड फिर इस लेवल को हो रही थी तोड़ने में दिक्कत, ठीक। तो ये मैंने ये ऑब्जर्व किया कि ये लेवल को तोड़ने में दिक्कत हो रही है, फिर नीचे गया, फिर से इस लेवल पर इसको तोड़ने में दिक्कत हुई, फिर नीचे गया एंड फिर यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेशन में आया, यानी कि अपन इसके बारे में ट्रेंड में समझेंगे कि कंसोलिडेशन क्या होता है, ठीक। बट ये लेवल उसको तोड़ने में दिक्कत हो रही थी, तो मैंने क्या किया, मैंने ये पॉइंट, ये पॉइंट और इन दोनों तीनों पॉइंटों को कंबाइन करके मैंने ये वाला जोन बनाया, ठीक है। जोन में कैसे बनाते हैं ये अभी देखेंगे अपन। तो हुआ क्या, ठीक है, रेक्टेंगल जोन में जब मैंने इसको बनाया हुआ है तो स्ट्रॉन्ग मेरे को स्टॉक मेरे को पता चल गया कि स्ट्रॉन्ग यहाँ स्टॉक यहाँ पर स्ट्रांगली बिहेवियर कर रहा है, है ना।
यानी कि अगर यहाँ पर सेलर्स लोग बैठे हुए हैं, है ना, ये सेलर्स लोग बैठे हुए हैं, ये क्या बन गया अपना, ये बन गया अपना सप्लाई जोन, यानी कि रेजिस्टेंस, ठीक है, रेजिस्टेंस बन गया यहाँ पर सप्लाई जोन, यानी कि सेलर्स लोग बैठे हुए हैं, ठीक है। तो प्राइस जैसे ही यहाँ गया रिजेक्ट हुआ, तो मैं समझ गया भैया यहाँ पर अगली बार जब भी आएगा रिजेक्ट हो सकता है। दूसरी बार गया फिर से रिजेक्शन मिला, बस दो पॉइंट मेरे लिए काफ़ी थे इस लेवल को बनाने के लिए। मैंने इन दोनों पॉइंटों को कंबाइन किया एंड ये लेवल को बना दिया, ठीक। तो जैसे ही ये लेवल बन गया, अब ये लेवल जैसे ही बन गया मैं यहाँ पर सिट करूँगा, बैठूँगा एंड नेचर को ऑब्जर्व करूँगा, ठीक है। स्टॉक यहाँ गया, रिजेक्शन यहाँ गया, देखो रिजेक्शन, सेलर्स लोग हमेशा ये पॉइंट पर आते ही कूद जाते हैं अंदर, ऑलराइट। तो रिजेक्शन एंड जैसे ही यहाँ पर आया, यहाँ पर थोड़ा कंसोलिडेशन हो रहा है, ये कैंडल को देखो, ये कैंडल को देखो, अबव एवरेज एंड ब्रेकआउट, तो आप एंट्री ले सकते हो चाहो तो। देखो ऊपर गया and see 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 see, मैंने आपको बोला था स्टॉक ऊपर जाकर के थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लेता है, तो ये है best point to entry. Stop loss होगा आपका यहाँ पर। एंड इसके ऊपर देखना चाहोगे स्टॉक कहाँ तक गया, सी ये देखो, ये देखो स्टॉक ने बहुत खतरनाक अपटर्न दिखाया, ठीक है। स्टॉक यहाँ तक, स्टॉक यहाँ तक गया, थोड़ा सा रिट्रेसमेंट लिया एंड इसने अपटर्न दिखाया। तो ये लेवल जो है अपन को इतना पूरा का पूरा ट्रेंड लेना है, ठीक है, इतना पूरा का पूरा पैसा लेना है। आप सी यहाँ पर एक बार ध्यान दो जरा सा, one two eight zero, one two eight zero से लेकर के 1381 तक करीब करीब इसने पूरा का पूरा ट्रेंड दिखाया है एक ही बार में, है ना। एक ही बार में इतना बड़ा दिखाया, कहीं पर भी एक भी रेड कैंडल नहीं है। अच्छा देख लो, इसके बाद एक भी रेड कैंडल नहीं है। तो इतना बड़ा मोमेंट अपन को चाहिए। आप तो पहली थोड़ी दूसरी तीसरी रेड कैंडल पर निकल सकते हो एंड अपना प्रॉफिट ले सकते हो, ठीक है। टाइम फ्रेम मैं यहाँ पे कम करता हूँ, 15 मिनट पे चलते हैं एंड सेम चीज़ अपन देखेंगे। कहाँ चला गया, कहाँ चला गया, कहाँ चला गया, कहाँ चला गया हो भैया, ये भैया अपने ये रहे, ठीक है। तो देखो ये देखो, ये देखो, सी बहुत प्यारा सुंदर तरीके से ये अपन को दिखा रहा है स्टॉक का बिहेवियर। देखो यहाँ पे स्टॉक का बिहेवियर देखो, 15 मिनट की कैंडल है ये। ये देखो स्टॉक ऊपर गया, रिजेक्शन, रिजेक्शन, यहाँ पर कंसोलिडेशन, रिजेक्शन, ऊपर की तरफ फिर से गया, आगे देखो और आगे देखो, आगे देखो, यहाँ पर देखो साइडवेज में है थोड़ी देर, रिजेक्शन, ठीक है, अपटर्न, इतना खतरनाक इसने मोमेंट दिखाया है, है ना। एंड आपको यही मोमेंट आइडेंटिफाई करना है, कैंडल देखनी है एंड नीचे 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 वॉल्यूम देखना है। ये देखो वॉल्यूम इज गेटिंग हायर, है ना, वॉल्यूम हाई होता जा रहा है, ठीक है। देखो इस कैंडल के बाद, इस कैंडल के बाद, ये वाली कैंडल के बाद वॉल्यूम बढ़ता जा रहा है, हाई होता जा रहा है। तो ये ही अपन को देखना होता है। ऑल राइट, सी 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 ये कैंडल के बाद ये कैंडल इधर बनी है, ठीक है, यहाँ पर एंट्री मत लो, बट जैसे ही ये लेवल का ब्रेकआउट हुआ, सी वॉल्यूम हाई हो रहा है, वॉल्यूम हाई हो रहा है, कैंडल ऊपर की तरफ जा रही है, कैंडल्स बन रही है स्ट्रॉन्ग, भैया लो एंट्री, यहाँ पर एंट्री लेने के लिए होती है। ऑलराइट, मैं अगला एक और एग्जांपल आपको दिखाता हूँ। सी ये है सिप्ला का चार्ट, पाँच मिनट का चार्ट है यहाँ पर, एंड मैं एक्चुअली मैं इसको हटा देता हूँ, या सो पाँच मिनट का सिप्ला का चार्ट है। सी यहाँ पर ध्यान दो, आपको ज़रा सा देखना है क्या कि स्टॉक को किस लेवल को ब्रेक करने में हो रही है दिक्कत, स्टॉक को किस लेवल को हो रही है दिक्कत ब्रेक करने में। स्टॉक यहाँ से ऊपर से नीचे की तरफ आया है, तो यहाँ देखो जब वो ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा था, ऑल राइट, स्टॉक जब ऊपर की तरफ जा, जाने की कोशिश कर रहा था, ये लेवल, ये लेवल पर उसने तोड़ने में हुई है दिक्कत, ये लेवल उसको तोड़ने में हुई है दिक्कत, ठीक। इधर ध्यान दो, इधर ध्यान दो, जैसे ही उसने ये लेवल को तोड़ा, जैसे ही उसने ये लेवल को तोड़ा, सी रिट्रेसमेंट हुआ, वापस से नीचे उसने रिटेस्ट किया, and this is entry, and यहाँ पर होगा आपका stop loss. All right, and देखो प्राइस का मोमेंट कहाँ तक गया, ठीक है, प्राइस का मोमेंट पूरा ऊपर तक गया है, एंड यहाँ तक, यहाँ तक भी आप ट्रेड लेते हो ना तो आपको बहुत अच्छा खासा बेनिफिट हो जाएगा। ऑल राइट, सेम चीज़ अपन को चलनी है, एंड, अ, मैं इसको हटाता हूँ, डिफरेंट डिफरेंट जगह पर सेम चीज़ आपको देखने को मिल सकती है। सी यहाँ पर फिर से, फिर से, फिर से इधर देखो, इधर देखो भैया, ये देखो, ये लेवल जो है, ये लेवल जो है, सी फेक आउट, बिल्कुल बिल्कुल ख़तरनाक फेक आउट आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये ध्यान, ध्यान, ध्यान दो, ध्यान दो, यहाँ पे मैं इसको और छोटा कर सकता हूँ, एंड, uh, सी बहुत बहुत ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल, सुंदर सा, देखो कितना लेवल ऊपर तक गया है। ऑल राइट, ध्यान दो, ये लेवल उसको तोड़ने में हो रही है दिक्कत। ऑल राइट, ये लेवल उसको तोड़ने में दिक्कत हुई, अपन दोनों को कंबाइन करके अपन ने बना दिया ये। ओके, जैसे ही ये बनाया, ध्यान दो, ध्यान दो, ध्यान दो, ये लेवल, ये लेवल, फिर यहाँ पर रिट्रेसमेंट हुआ, फेक आउट, फेक आउट, झूठ बोला इसने, अरे तू झूठा है, झूठा, झूठा कहीं का, फेक आउट, फेक आउट, ठीक है। फिर ये लेवल नीचे गया, रीटेस्ट है ना, रीटेस्ट, देखो गैप अप है, गैप के बारे में अभी ध्यान नहीं देंगे, रीटेस्ट, रीटेस्ट, ठीक है, बार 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 रिजेक्शन मिल रहा है। कितनी बार रिजेक्शन मिला है देखो, हर बार रिजेक्शन, हर बार ये लेवल पर रिजेक्शन मिला है, रिजेक्शन रिजेक्शन, देखो ये fake out, fake out, fake out, rejection rejection rejection, ठीक है। तो यही लेवल अपन को ज्वाइन करना है, यही लेवल अपन को ज्वाइन करना है। एंड सी ब्रेकआउट रीटेस्टिंग हुई, एंट्री एंट्री, और ये लाइन के नीचे अपन को लगाना है स्टॉप लॉस, ठीक है। स्टॉप लॉस यहाँ पर, ये पॉइंट पर अपन लेंगे एंट्री, यहाँ से गया स्टॉक ऊपर की तरफ। देखो अपन देखते हैं कितना ऊपर गया, देखो भैया ये देखो, जैसे ही उसने ये लेवल को तोड़ा स्टॉक गया है ऊपर की तरफ, बूम। ये होता है धमाका। आपको यही लेवल को प्लॉट करना सीखना है। अच्छा आपको क्या लग रहा है सिर्फ ऊपर की तरफ हुआ क्या? नहीं नहीं, नीचे की तरफ भी लेवल बन रहे हैं, नीचे की तरफ भी लेवल बन रहे होंगे। ओके या तो सी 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 देखो ये लेवल को मैं यहाँ ज्वाइन कर दूँ, इन सबको पॉइंट्स को ज्वाइन कर दूँ। सी कलर चेंज कर देता हूँ, मैं कर देता हूँ ऑरेंज। ओके सी ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो, है ना। ये देखो स्टॉक यहाँ आया, ठीक है, यहाँ आया, उसने ब्रेक नहीं किया, यहाँ आया, rejection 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 rejection, fake out, ठीक है। फिर उसके बाद फिर उसके बाद फिर उसके बाद फॉल्स ब्रेकआउट, ठीक है, रिजेक्शन रिजेक्शन रिजेक्शन, ठीक है। तो आपको इन सारे पॉइंट्स को कंबाइन करना है, है ना, इन सारे पॉइंट्स को कंबाइन करना है, ठीक है। देखो स्टॉक मान लो यहाँ पर है, ऑलराइट, आपको क्या करना है, सिंपल कुछ नहीं, ऑब्जर्व करना है स्टॉक को कि ये ब्रेकआउट दे ऊपर की तरफ या फिर नीचे की तरफ, ठीक है। ऊपर जाएगा तो अपन लॉन्ग होंगे और नीचे जाएगा तो शॉर्ट होंगे अपन, ठीक है, नीचे जाएगा तो शॉर्ट होंगे। तो पर कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ, यहाँ पर उसने दिया ब्रेकआउट, भैया अपन बैठ गए अपना बोरिया बिस्तर बांध के। ध्यान दो ध्यान दो, ये लेवल जैसे ही रिटेस्ट के लिए नीचे आया, ओके, अब जैसे ही ये लेवल पर आएगा अपन खरीद लेंगे। यहाँ पर अपन ने किया बाय, ठीक है, और यहाँ पर कहीं पर लगा देंगे स्टॉप लॉस इधर पर। अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क ले सकते हो तो यहाँ पर लगाओ स्टॉप लॉस, ठीक है। प्राइस गया ऊपर की तरफ एंड सी सी कितना कितना खतरनाक उसने ऊपर की तरफ मूवमेंट दिखाया है। ऑल राइट, तो यही चीज़ आपको ऑब्जर्व करनी है, है ना। देखो यहाँ भी आप लगा सकते हो, यहाँ भी लगा सकते हो, ये देखो ये लेवल देखो, ये लेवल देखो, शॉर्ट के लिए ट्रेड दिखा रहा हूँ यहाँ पे, है ना। अपन ने अभी तक रेजिस्टेंस देखे, अब सपोर्ट दिखा रहा हूँ मैं आपको, यहाँ ध्यान दो, ये लेवल, ओके, एक्चुअली यहाँ पर ट्रेंड लाइन बन रही है, है ना, तो इसके लिए मुझे यहाँ पर लाइन बनानी पड़ेगी एंड आई डोंट वांट कि मैं यहाँ पे लाइन बनाऊँ। तो ये एक्चुअली में इस तरीके से लाइन बनती है, आपको समझ में नहीं आया तो डोंट वरी, इग्नोर करना है इसको। तो ये लाइन बन रही है यहाँ पर एंड जैसे ही ये हो रहा है ब्रेकआउट, ये गया नीचे की तरफ। तो मैं आपको बस मोमेंट दिखाना चाह रहा हूँ कि देखो कितना खतरनाक नीचे गया है, है ना।
पूरा इतना नीचे गया एंड इतना पूरा प्रॉफिट ले सकते हो, ठीक, अगर आपको ये सारे एनालिसिस आते हैं तो। खैर ये ट्रेंड लाइन के बारे में अभी अपन अगले वीडियो में देखेंगे, तो उस पर आपको टेंशन नहीं लेना है। मेरा मतलब बताने का था कि देखो क्या करना है आपको, कुछ नहीं, सिंपल सिंपल कंबाइन करना है एंड उन सबको ज्वाइन करते जाना है, ठीक है। पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करना है where stock is having hard time to break, है ना, एंड उसके बाद कंबाइन करना है। अगर आप चाहो ना तो एक लेवल ये भी देख सकते हो, ध्यान दो, अ, या हॉरिजॉन्टल लाइन एंड यहाँ ध्यान दो, ठीक है। जिस पॉइंट पर पहले इसने फेक आउट दिया था, है ना, पहले इसने जहाँ पर फेक आउट दिया था, अब वही पॉइंट इसके लिए क्या बन गया, इसके लिए बन गया पालनहार, रक्षक, रक्षक बन गया। अरे यार ये रेजिस्टेंस मिल गया। देखो यहाँ पर पहले सेलर्स बैठे हुए थे ना, तो यहाँ पर भी सेलर्स बैठे हैं, देखो रिजेक्शन मिला इसको, है ना, एंड यही पॉइंट से इसने रिट्रेसमेंट ले लिया एंड वापस गया, ठीक है। यानी कि आप कह सकते हो माइनर सा इसका भी ब्रेकआउट हुआ। ऑलराइट, तो सिंपल चीज़, यहाँ पर आप एंट्री ले सकते हो, यहाँ पर एंट्री नहीं लेनी है, क्योंकि क्योंकि फेक आउट हो सकता है, हो सकता है आप यहाँ पर एंट्री ले रहे हो, है ना, हो सकता था कि आप यहाँ पर एंट्री लेते, यहाँ पर आप एंट्री लेते एंड प्राइस वापस नीचे चला जाता, ठीक है। भले ही यहाँ पे वॉल्यूम है, भले ही यहाँ पे वॉल्यूम है, भला ही यहाँ पर वॉल्यूम है, बट कंफर्मेशन इज़ ज़रूरी, कंफर्मेशन होना चाहिए। वॉल्यूम है एंड सी उसने धोखा भी नहीं दिया, वॉल्यूम था तो उसने धोखा भी नहीं दिया, इंटरेस्ट था लोगों का। सी वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम देखो कितना हाई वॉल्यूम है, एंड यही चीज़ों से अपन को सही सही ट्रेड लेनी है। ऑलराइट, ठीक है, तो अपन ने भैया ये सारी चीज़ें देख ली क्या कि इन सबको बनाना कैसे है ना, लाइन निकालने है और इनको ज्वाइन करना है, ठीक है। और अगर सारे पॉइंट्स कनेक्ट नहीं हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, रोना नहीं है बैठ के, है ना। देखो मैंने भी जब ये बनाया था, लोगों के सामने ही बनाया था ना ये मैंने, सी सारे पॉइंट्स ज्वाइन नहीं हो रहे हैं ना। देखो यहाँ पर ये पॉइंट पूरी तरीके से ज्वाइन नहीं है, ये पॉइंट पूरी तरीके से ज्वाइन नहीं है, ठीक है। तो इट इज़ ओके कि सारे पॉइंट्स ज्वाइन नहीं हो, सारे पॉइंट्स ज्वाइन नहीं हो, ठीक है, इट इज़ ओके, है ना। एक्चुअली में यहाँ पर अपन को जोन में बनाना है एंड वही चीज़ अपन अगला डिस्कस करेंगे। देखो ये देखो ये कंबाइन नहीं हुआ, यहाँ से थोड़ा सा ऊपर से निकल गया, तो वही चीज़ जोन में आती है एंड वही चीज़ अपन देखने वाले हैं। ओके, तो अपन चलते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ जोन, ठीक है। जोन का इंपॉर्टेंस वही होता है कि सारे पॉइंट्स जो कनेक्ट नहीं हो रहे हैं ना, उनकी हेल्प भी ये करता है, है ना, उनकी हेल्प भी करता है, सिर्फ उनकी नहीं, ठीक है। देखो लार्जर टाइम फ्रेम में, बड़े टाइम फ्रेम की अपन बात करते हैं ना, तो रेजिस्टेंस लाइन जो होती है वो काम नहीं करती है, जोन काम करता है, ठीक है। Lines in larger time frame is not applicable, in larger time frame lines is not applicable. यहाँ पर लाइंस जो होती हैं अप्लाई नहीं हो पाती है। ऑलराइट, तो अपन अभी इनको बनाने वाले हैं, तो अपन देखते हैं। ऑलराइट, तो यहाँ ध्यान दो जल्दी जल्दी, क्या अपन लोग चार्ट पर आ गए हैं। सिप्ला का चार्ट है, वन वीक का चार्ट है, यानी बड़ा टाइम फ्रेम है, ठीक है। और बड़े टाइम फ्रेम पे सी यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर एक लाइन बनाऊँ, ठीक है, इस पॉइंट पर ज्वाइन होती हुई एक लाइन बनाऊँ, ठीक, ओके, सो यहाँ पर मैं लाइन ढंग से नहीं बना पा रहा हूँ, है ना, यहाँ पर लाइन ढंग से नहीं बना पा रहा हूँ। क्यों क्यों? क्योंकि ये बड़ा टाइम फ्रेम है, यहाँ पर टाइम फ्रेम बड़ा है तो यहाँ पर लाइन नहीं बन पाएगी। एक्चुअली में मेरे को यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन नहीं बनानी चाहिए, मेरे को यहाँ पर ट्रेंड लाइन बनानी चाहिए, बट स्टिल देखो यहाँ पर बना सकता हूँ मैं रेक्टेंगल, ठीक है, मैं यूज़ कर सकता हूँ यहाँ पर रेक्टेंगल टूल एंड इसको ऐसा कनेक्ट कर सकता हूँ, ठीक। एक्चुअली मैं इसको बड़े टाइम फ्रेम पे अच्छे से पिक्चर दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को, तो अपन इधर चलते हैं। ओके ओके, या सिप्ला का वही चार्ट है, मैंने थोड़ा सा टाइम फ्रेम को पीछे कर दिया है। एंड यहाँ पर आप ध्यान दो, ठीक है, इधर पर ध्यान दो, क्या बड़े टाइम फ्रेम पे बहुत बड़े लेवल की बात कर रहे हैं आप, ठीक है। नीचे डेट देख सकते हो आप, नीचे डेट देख सकते हो, क्या देखो अप्रैल 2010 12, ठीक है। सो यहाँ पर रेक्टेंगल टूल मैंने लिया। सो यहाँ पर अगर मैं बनाना चाहता हूँ ना, तो मैं इसको जोन बना सकता हूँ, एक पूरा का पूरा एक जोन बना सकता हूँ। यहाँ पर डिमांड जोन या फिर सप्लाई जोन में बनेगा। सी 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 ऑल राइट, देखो यहाँ तक ये पूरा जोन बना है, ठीक, ये पूरा जोन बना। स्टॉक का प्राइस जब यहाँ पर आया, रिजेक्शन, ठीक है, नीचे गया, नीचे गया, ये इधर पर गया, बट सी ये पूरा इसी लेवल के अंदर था, है ना, ये पूरा ये रेक्टेंगल के अंदर था। सो मैंने यहाँ पर कोई ट्रेड नहीं ले सकते, क्यों? क्योंकि ये रेक्टेंगल के अंदर है, इसलिए जोन अपन को फेक आउट बचाने की कोशिश करता है, ठीक है। फिर नीचे गया, ऑल राइट, ऊपर नीचे रिजेक्शन, सी यहाँ पर जस्ट टच होके आ गया, ऑल राइट, सी अंदर गया, अंदर गया, तो मैंने यहाँ पर ट्रेड नहीं ली जब तक ब्रेकआउट नहीं हुआ। सी यहाँ हुआ breakout, breakout, retesting, see retesting. And यहाँ पर अपन चीज़ पर आने वाले हैं जो कि है प्रिंसिपल ऑफ पोलराइजेशन। तो प्रिंसिपल ऑफ पोलैरिटी अपन जहाँ तक है यही वीडियो में या अगली वीडियो में कवर करेंगे। सी तो कितना इंपॉर्टेंट हुआ यहाँ पर, क्या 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 डिमांड बन गया सपोर्ट, डिमांड बन गया support, see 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 sorry, और रेजिस्टेंस जो था अब बन गया सपोर्ट, ठीक। रेजिस्टेंस अभी तक ये रेजिस्टेंस था, अभी तक ये ऊपर जाने में दिक्कत दे रहा था, अब यहाँ पर ये नीचे जाने में दिक्कत दे रहा है। ये होती है प्रिंसिपल ऑफ पोलैरिटी, अपन अगली वीडियो में कवर करेंगे, इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत आसान है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, मज़ेदार चीज़, तो ये अपन को बहुत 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 ज़्यादा बेनिफिट देती है। तो आपको ये लेवल्स बनाने आने चाहिए एंड यही चीज़ है कि इस पर आप प्रैक्टिस करने वाले हो आगे जा कर के, ठीक है। तो अभी सी यहाँ ध्यान दो, ये देखो, ये देखो वन वीक के ही चार्ट पे, बड़े टाइम फ्रेम पे, सी ये जो विक्स होती है ना, विक्स पर ही आप बनाओगे, ठीक है। ये अभी आप सीखोगे कैसे बनाना है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा सीखना पड़ेगा। ऑल राइट, इधर ध्यान दो, ये मैं आपको दिखाना चाह रहा था। सी ये देखो, ब्यूटीफुल एग्जाम्पल, बहुत बहुत प्यारा एग्जाम्पल।
बड़े पिक्चर पे देखो, बड़े टाइम फ्रेम पे ये देखो, यहाँ पर इत-, यहाँ तक ये पूरा का पूरा फॉलो हो रहा है। ऑलराइट, रेक्टेंगल बना रहा हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे। सी इधर से, इधर से चालू हुआ, ठीक है, इधर से चालू हुआ ये, एंड ये लेवल यहाँ तक पूरा फॉलो हो रहा है। सी जोन, स्टॉक जब भी यहाँ पर आता है कितना अलग तरीके से बिहेव करता है, राइट। सबसे पहले उसने यहाँ पर किया, फिर उसके बाद उसको यहाँ रिजेक्शन मिले, एंड इन दो पॉइंट से आप इतना अच्छे से नहीं बना पाओगे, मैं मान रहा हूँ, but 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 see जैसे ही ऊपर गया एंड फिर उसको यहाँ पर रिजेक्शन मिला। यही पॉइंट है कि आप इन सबको कंबाइन करके जोन बना दो। ऑलराइट, तो यहाँ पर बन गया एक जोन, ठीक। अब देखो प्राइस गया ऊपर की तरफ, फिर रिजेक्शन, रिजेक्शन, सी टच किया, ऊपर आया, सी नीचे गया, बट ये जोन में है, सो इसने अपने बिहेवियर को चेंज नहीं किया, ठीक है। ये नीचे की तरफ ब्रेकआउट नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि ये जोन बन गया है, ठीक है। रिजेक्शन, रिजेक्शन, ऑलराइट, देखो कितना खतरनाक, कितना अच्छे से बिहेव किया उसने और पूरा ऊपर तक लेकर गया। Alright, see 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 rejection, फिर ये ऊपर की तरफ निकल गया। ऑलराइट, तो ये तरीका होता है अपन का जोन बनाने के लिए। ऑलराइट, आपको यहाँ पर यही चीज़ें सीखनी है। एंड अगर आपको और एग्जाम्पल्स देखने हैं तो मेरे को नीचे कमेंट कर देना, मैं लाइव एग्जाम्पल्स भी बता दूंगा, ठीक। तो ये जोन अपन ने बनाया ताकि, ताकि अपन लोग क्या करें, यहाँ पर, अ, फेक आउट को पहचान पाएँ। सी अगर ये जोन आपने नहीं बनाया होता, सपोज करते हैं आपने सिर्फ ये लाइन बनाई है, सिर्फ आपने ऊपर वाली लाइन बनाई है, तो हो सकता है आप यहाँ पर एंट्री ले लेते, है ना, हो सकता है आप यहाँ पर एंट्री ले लेते, आप मानते कि ये री-, अ, रीटेस्ट हुआ है। सी देखो पूरा तरीके से दिखाई दे रहा है ना, ये हुआ रिटेस्ट हुआ। मैं यहाँ पे एक्चुअली मैं इस जोन को हटाता हूँ एक सेकंड के लिए, फिर आपको दिखाता हूँ। मैं सिर्फ लाइन बना देता हूँ इसको, ठीक है। ओके, सो जूम करता हूँ, उस टाइम पे आपको नहीं पता चलेगा कि प्राइस कहाँ हो रहा है, ठीक है। यही चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, थोड़ा समझो, सीखो चीज़ों को, ठीक है। सी देखो स्टॉक यहाँ पर आ रहा है और मान लो कि इधर तक गया, ठीक है। स्टॉक का प्राइस, ये कैंडल उस टाइम पर इधर भी इत-, इतनी बनी हुई होगी, ठीक है। आप हो सकता है यहाँ पर एंट्री ले लेते, आप हो सकता है यहाँ पर एंट्री ले लेते। सी वॉल्यूम भी हाई है, वॉल्यूम भी हाई है, यहीं पर जोन आता है काम में। अगर ये जोन है तो आप एंट्री नहीं लोगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप एंट्री लेते हो तो फॉल्स ब्रेकआउट, ये होता है फॉल्स ब्रेकआउट, तो यहीं पर जोन काम आता है, ठीक है। इसलिए अपन लाइन को जोन के फॉर्म में बना देते हैं। ऑलराइट, ठीक है। तो अपन ने ये वाला पार्ट बना लिया, अपन ने जोन्स बना लिया, अपन ने लाइंस बना ली। ऑलराइट, तो यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट होती हैं। सी यहाँ पर भी मैंने एक जोन का एग्जाम्पल आप लोगों के लिए बनाकर रखा था। ऑलराइट, सी कितना सुंदर जोन है यार, कितना सुंदर जोन है, है ना। सी देखो प्राइस गया इस लेवल पर, है ना, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर सी इस लेवल पर ये रुका हुआ था। ऑलराइट, वापस नीचे आया। ऑलराइट, यहाँ पर इसका थोड़ा बिहेवियर चेंज हुआ, बट अपन नहीं बना सकते। ये लेवल इसको तोड़ने में दिक्कत हो रही है, इसको लेवल तोड़ने में दिक्कत हो रही है, इसको लेवल तोड़ने में दिक्कत हो रही है, इसको लेवल इसने फाइनली तोड़ा यहाँ जाके। इन सारे पॉइंट्स को अपन ने आइडेंटिफाई किया, फिर कंबाइन कर दिया। इन सारे पॉइंट्स को आइडेंटिफाई किया, फिर अपन ने कर दिया कंबाइन। तो इनको बनाने के कुछ पॉइंट्स आप देख लो, फिर अपन चलेंगे आगे, है ना। तो पॉइंट्स आपको क्या देखना है, अपन ने देखे क्या, वो लेवल देखने हैं जहाँ पर स्टॉक को, स्टॉक को वो लेवल, है ना, वो प्राइस जहाँ पर स्टॉक को वो लेवल तोड़ने में दिक्कत हो रही हो, फिर उनको कंबाइन करना है, ठीक है। जैसे कि अपन ने ये बनाया था, तो सबसे पहले, सबसे पहले अभी आप इतना ज़्यादा मत सोचो, ऑलराइट, अभी इतना ज़्यादा मत सोचो, चीज़ें सेंस बनाने लगेंगी। अभी आप बस ये जोन को बनाना सीखो, ठीक है। सबसे पहले अपन ने ऑब्जर्व किया, ठीक है, अपन को ये चार्ट दिख रहा था, अपन ने बोला ये प्राइस जो है यहाँ नहीं टूटा, ऑलराइट, ये लेवल इसको तोड़ने में हुई दिक्कत, फिर ये लेवल पे वापस आया, फिर ये लेवल पर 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 वापस आया, यानी कि अपन इन सारे पॉइंट्स को कंबाइन कर सकते हैं। तो मैंने लिया एक रेक्टेंगल एंड मैंने कर दिया इन सबको कंबाइन, सी, ओके। तो जैसे ही मैंने कर दिया कंबाइन, ये बन गया, है ना। तो रेक्टेंगल टूल से आप ये जोन को बना सकते हो। एंड ज़रूरी नहीं है आपको इतनी आसानी से ये चीज़ें दिखने लगी है ना। ये वन वीक का टाइम टेबल है, वन वीक का, अ, चार्ट है, ठीक है। तो इतना आसानी से आपको ये नहीं दिखेंगी शुरुआत में, पर प्रैक्टिस के साथ में धीरे धीरे आपको ये सारी चीज़ें दिखने लगेंगी। एंड यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। एक्चुअली यहाँ पे, अ, असेंडिंग ट्रायंगल बन रहा है एंड यहाँ पर ये ट्रेड बनने के बहुत अच्छे अच्छे चांसेस थे। तो यहाँ पर अभी आपको कंफ्यूज नहीं होना है, सिंपल है, कोई भी कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। सिर्फ पॉइंट्स देखने हैं आपको जहाँ पर स्टॉक को वो पॉइंट क्रॉस करने में हो रही हो दिक्कत, ठीक है। एंड उनको करना है कंबाइन, उनको करना है क्या, कंबाइन। सी, बहुत आराम से आप इनको निकाल सकते हो। आप बार बार देखोगे ना तो आपको समझ में आने लगेगा। देखो ये पॉइंट पर वापस आया है, ठीक है, ये पॉइंट पर आया, फिर ये पॉइंट पर आया, तो ये लगभग एक ही रेंज में हो रहे हैं। अगर ये एक ही रेंज में हो रहे हैं तो इनको बनाओ क्या, जोन। एंड ये टू हार का टाइम टेबल है तो मैं इनको जोन में नहीं बनाऊंगा, ठीक। देखो मैंने भी जोन में नहीं बनाया, मैं यहाँ पर लूँगा क्या, लाइन वाला टूल, लाइन वाला हॉरिजॉन्टल लाइन मैंने लिया, सी हॉरिजॉन्टल लाइन मैंने लिया, ये बन गया क्या, ये बन गया अपना जोन, ठीक है, क्रिटिकल लेवल, ठीक है। ऑलराइट, ऑलराइट दोस्तों, आज के ये वाले वीडियो में इतना ही। अपन मिलेंगे अपने अगले वीडियो में। तो राइट साइड पे आ रही होगी अगले वीडियो की लिंक, क्लिक करो एंड अगले वीडियो पे जाओ। अपन मिलेंगे अपने अगले वीडियो में जहां पर डिस्कस करेंगे प्रिंसिपल ऑफ पोलैरिटी। तब तक के लिए बाय बाय।